नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे consensus theorem और Redundancy theorem के बारे में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है। बेसिकली इसे हम boolean algebra के जो प्रॉब्लम्स हैं उन्हें सॉल्व करने में यूज करते हैं, या सिंपली कह सकते हैं कि जो बुलियन एक्सप्रेशंस हैं उन्हें मिनिमाइज करने में यूज करते हैं, ठीक है ना। तो जो कोई बुलियन एक्सप्रेशन अगर आपको दिया हुआ है तो आप उसे या तो boolean algebra की मदद से मिनिमाइज कर सकते हैं, या K-map की मदद से मिनिमाइज कर सकते हैं, या फिर आप टेबुलेशन मेथड भी यूज कर सकते हैं। तो जब कभी आपको boolean algebra से ही कहा गया है कि आपको boolean algebra से ही किसी एक्सप्रेशन को मिनिमाइज करना है, तो उस केस में हमें consensus theorem या Redundancy theorem को यूज करना होता है, ठीक है ना। K-map से तो इसे मिनिमाइज करना बहुत आसान होता है, मैं आपको बताऊंगा उसे भी। तो ये कहाँ पर एप्लीकेबल होता है वो हम देख लेते हैं। तो it is applicable for SOP and POS forms having three variables. तो जहाँ कहीं आपको सॉप या पॉस फॉर्म में किसी में भी तीन वेरिएबल आपको दिखाई देंगे वहां पर आप इसे यूज कर सकते हैं, ठीक है। कंडीशन ये है कि each variable should be repeated twice within three terms. तो सबसे पहले तो आप समझ लीजिए कि इसमें तीन टर्म होंगे, ठीक है ना। यहाँ एग्जांपल में दिखाएं, जैसे ये तीन टर्म होंगे कुछ इस तरीके से, सॉप फॉर्म में या पॉस फॉर्म में, ठीक है, तीन टर्म होंगे और each variable should be repeated twice. हर एक वेरिएबल है वो दो बार रिपीट होना चाहिए। जैसे यहाँ पे देखिए ए है, यहाँ पर वो नॉर्मल फॉर्म में भी हो सकता है और कॉम्प्लीमेंटेड फॉर्म में भी हो सकता है। तो यहाँ ए हो गया, देखिए A, A bar, B, B, C, C, ठीक है ना। तो तीनों वेरिएबल दो दो बार रिपीट हो गए, ठीक। उसके बाद observe that one variable is complemented. तो ये भी आपको ऑब्जर्व करना है कि एक वेरिएबल है वो कॉम्प्लीमेंटेड होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर साफ दिख रहा है आपको ए बार है, ये ए वाला कॉम्प्लीमेंटेड है, ठीक है। इसमें अगर आप देखें तो देखिए बी बार बी बार, ठीक है, ये तो कॉम्प्लीमेंटेड है नहीं, ए ए नहीं है, ये सी सी बार, ये कॉम्प्लीमेंटेड है, ठीक है ना। तो ये दोनों ही कॉम्प्लीमेंटेड वाले हो गए। इसमें जो कॉम्प्लीमेंट वाला वेरिएबल है बेसिकली सी है कॉम्प्लीमेंटेड ना, तो ये टर्म इससे एसोसिएट हो गया, ये इससे हो गया, इसमें सी नहीं है, ठीक है ना। सिमिलरली यहाँ पे आप देखें तो ए बार यहाँ पर है और ए है यहाँ पे, ए नहीं है। तो discard the term which don't have the variable that was complemented, ठीक है ना। तो जो टर्म बचा हुआ है जिसमें जो कॉम्प्लीमेंट हो रहा है उसके अलावा जो टर्म है उसे हमें डिस्कार्ड कर देना है। तो सिंपली मैं कहूँगा कि इसमें मेरे को इसे डिस्कार्ड कर देना है और इस वाले में अगर मैं बात करूँगा तो इसे डिस्कार्ड कर देना है, ये वाला जो टर्म होगा ये डिस्कार्ड कर दिया जाएगा एक तरीके से। तो इसका जो आंसर होगा उसमें सिर्फ ये दो टर्म आएंगे और इसका जो आंसर होगा उसमें ये दो टर्म आएंगे। क्लियर है, ठीक है। तो आप using consensus theorem Boolean expression है उसे मिनिमाइज कर सकते हैं। अब ये समझ लेते हैं कि हो किस तरीके से रहा है, ठीक है ना। तो आप अप्लाई तो इसे कर सकते हैं, कहाँ पर अप्लाई करना है, किस तरीके से, कंडीशन आपको समझ में आ गई। अब इसे हम थोड़ा समझ लेते हैं कि ये किस तरीके से हो रहा है, ठीक है ना। तो सबसे पहले आप देखिए इसे K-map से देख लीजिए। हालांकि आपको K-map यूज नहीं करना है, लेकिन मैं जस्ट समझाने के लिए पहले K-map से आपको बता रहा हूँ, उसके बाद फिर मैं इसे प्रूफ करके भी बताऊंगा कि ये कैसे हट गया, ठीक है ना। तो अगर मैं इसे K-map बनाता तो यहाँ थ्री वेरिएबल का K-map बनेगा, और K-map मैं इस वजह से ही बना के आपको दिखा रहा हूँ बेसिकली, जिससे आपको पता चल जाए कि हम इसे Redundancy theorem भी क्यों कह रहे हैं, ठीक है ना, क्योंकि ये जो ग्रुप है बेसिकली रिडंडेंट क्यों है, तो इस चीज़ को वेरीफाई करने के लिए मैं K-map से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमने ए बी सी, तो this is A bar A B bar C bar zero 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 one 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 zero, ठीक है, ये हो गया। तो अब आप इसे फिल कर सकते हैं इसमें ए बार बी, तो ए बार इधर है, ए बार और बी कहाँ कहाँ पर है, बी यहाँ पर है और यहाँ पर है, ऐसे फिल कर दिया। बी सी से आप फिल करिए, देखिए बी सी, तो बी सी से फिल हो जाएगा, ये ये यहाँ पे तो आ ही गया और यहाँ आ गया, ठीक है। उसके बाद ए सी देखिए, ए ए इधर से आ रहा है और सी आपका एक इधर आ रहा है और इधर आ रहा है, ठीक है, ये हो गया, फिल हो गया इससे। उसके बाद आप इसकी पेयरिंग अगर करते हैं तो पेयरिंग देखिए, पेयरिंग सिंपल आपने एक ये बन गया और एक ये बन गया, ठीक है, ये बन गए। तो इससे क्या आ जाएगा, इस वाले से आप देखें तो इससे क्या आएगा, ए इधर से आएगा और इधर से क्या आएगा, सी, तो ए सी है एक तो, प्लस ये वाला आप देखें तो इसमें ए बार इधर से आ रहा है और इधर से क्या आ रहा है, बी, ए बार बी। तो देखिए ए बार बी और ए सी, ये दोनों टर्म है, बी सी खत्म हो गया, ठीक है ना। तो एक्चुअल में ये वाला था, ये रिडंडेंट था, तो इसे बनाने की जरूरत ही नहीं है। ये तो हमारा मेन टारगेट ये होता है कि सारे मिन टर्म्स में कवर होने चाहिए, वो इन दो से ही हो पा रहे हैं। तो ये एक रिडंडेंट ग्रुप है जिसे हमें हटाना होता है। मिनिमाइज एक्सप्रेशन की बात करते हैं, उस केस में इसे हटाना होता है, ठीक है ना। तो K-map में तो आपको साफ दिखता है, K-map तो आप बना पा रहे हैं आसानी से कि यहाँ पे रिडंडेंट हो गया तो हटा दिया। लेकिन जब boolean algebra बात आती है तो उस केस में आपको consensus theorem की मदद लेनी होती है, ठीक है ना। उसके लिए कंडीशन मैंने बता दी है। अब हम इसे boolean algebra की मदद से भी सिंप्लीफाई कर लेते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए हमारे पास है A bar B plus B C plus A C, ठीक है ना। तो इसे प्रूव करने के लिए, हम इसे प्रूव करना चाह रहे हैं, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, जो टर्म रिडंडेंट है बेसिकली वो आपने पता कर लिया रिडंडेंट टर्म है, ठीक है ना। उसमें हम इसे ऐसे अज्यूम कर सकते हैं कि A bar B plus B C into one, ऐसे मान लिया मैंने, ठीक है, लिख सकता हूँ प्लस ए सी, ठीक। अब इस वन की जगह आपको क्या लिखना है, A bar B plus B C, और इसकी जगह आपको लिखना है A plus A bar plus A C, ठीक है ना, because A plus A bar क्या होता है, वन होता है, ठीक है ना। तो अब इसे आप ओपन कर दीजिए, तो आपने ओपन कर दिया A bar B plus A B C plus A bar B C plus A C, clear. अब आपने कॉमन ले लिया, देखिए इस वाले और इस वाले टर्म में से मैंने ले लिया ए बार बी कॉमन ले लिया, तो इधर से क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, प्लस इधर से क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा, प्लस यहाँ से ए सी और इधर से ए सी मैं कॉमन ले सकता हूँ, मैंने ए सी कॉमन ले लिया, तो इधर से आ जाएगा बी।
प्लस वन, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, one plus C, one plus C is equal to क्या होता है, वन के साथ कुछ भी ऐड करिए, जीरो चाहे वन, तो वन ही आता है। सिमिलरली बी प्लस वन करूँ तो इसके साथ भी क्या आएगा, वन ही आएगा, ठीक है ना। तो मैं इसे लिख सकता हूँ A bar B into one plus A C into one, तो which is equal to A bar B plus A C, A bar B plus A C, यही है, ठीक है। तो बी सी खत्म हो गया कि नहीं, हमने यहीं से स्टार्ट किया था लेकिन वो खत्म हो गया, ठीक है ना। तो इस तरीके से ये consensus theorem वर्क करता है, ठीक है ना। तो I think आपको ये समझ में आया होगा, आप इसे यूज कर सकते हैं। Thank you.